हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है sarita shaili tutorials में। तो दोस्तों आज हम लोग सूट के नेक की जो है एम्ब्रॉयडरी है, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, उसकी कटिंग करेंगे और उससे अच्छे से हम लोग जो है लगाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारी एम्ब्रॉयडरी थी जो कि बीच सेंटर में थी फैब्रिक के, तो जिसे हमने निकाल लिया था क्योंकि ऐसे हमारा जो है फैब्रिक जो है कम पड़ जाता है, चौड़ाई में बचता कम है, तो इसलिए देखिए इसको मैंने निकाल लिया। और इसका अब हमें देखिए सेंटर कर लेना है नेक का, बिल्कुल जितना भी सेंटर आ रहा है हमें वहाँ पे एक निशान लगा लेना है। और जो नेक की लेंथ है वो भी देख लेनी है, आपको अगर ठीक लगती है तो ठीक है, अगर आपको कम ज़्यादा लगती है उस हिसाब से आप फैब्रिक पर रख करके मेन जो आपका फ्रंट पार्ट है आगे का सूट का, उस पर रख करके फिर आप उसको सेट कर सकते हैं और नेक को रेडी कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं मेरा सेवन इंच आ रहा है, तो मुझे ज़्यादा नहीं चाहिए गहराई जो है आगे के पल्ले में। तो ये देखिए शोल्डर पे मैंने इसका सेंटर ले लिया है, बराबर से फोल्ड करते हुए एक कट लगा दिया, शोल्डर का सेंटर निकल आया। और अब दोस्तों हमें यहाँ पे क्या करना है, अपनी इस एम्ब्रॉयडरी को ऐसे रखना है और बराबर से जितना भी पैच है ना, तो इसको बराबर से आपको देख लेना है। तो यहाँ पे देखिए चेस्ट एरिया पे हम यहाँ पे देख लेंगे, पूरा बराबर से जितना भी है उसके आधे पर एक निशान लगाएंगे। आप एक मेन फैब्रिक पर भी निशान लगाइए इस तरह से, और जो हमने पैच निकाला है इसका भी सेंटर, तो दोनों का सेंटर हमें मिला के रखना है। आप यहाँ पे चाहे तो एक पिन लगा दीजिए। इसी तरह दोस्तों नीचे की साइड पे जहाँ पे आ रहा है वहाँ पे हमें जितना भी टोटल फैब्रिक में आ रहा है आगे के सूट में, उसका आधे पर एक निशान हमें लगाना है कुछ इस तरह से। और जो हमने पैच लिया हुआ है इसका भी हमें आधा देख लेना है, जहाँ पे आधा आ रहा है तो दोनों का हमें सेंटर मिला के रखना है। तो देखिए ऊपर भी हमने मिला लिया और नीचे भी हमें ऐसे मिला के रख लेना है। और यहाँ पे आप जो है पिंस लगा के इसे सिक्योर कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए जो मेन सेंटर से दोस्तों दोनों तरफ हमें तीन तीन इंच पर एक एक निशान लगा लेना है। और जो तीन तीन इंच आ रहा है सिक्स इंच का, क्योंकि हमारा नेक जाएगा, तो उसके बस दो सूत छोड़ते हुए हमें बगल से ऐसे रखना है इसकी जो ये लेस है, और इस तरह से हमें यहाँ पे पिन अप कर देना है, क्योंकि हमें वहीं पर हमें इसको अब जो है पक्की सिलाई लगा करके अपने पैच को इसमें चिपका लेना है अच्छे से। तो दोनों साइड में हमें ऐसे ही अटैच करना है। तो तो ये देखिए दोस्तों अब हमें यहाँ पे देखिए पिन से अच्छे से आपको कर लेना है सिक्योर, ताकि जो है बिल्कुल भी फैब्रिक आगे पीछे ना हो। और हमें बस इसी के किनारे किनारे पैच के हमें स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पे हमें दोस्तों पक्की सिलाई लगानी है और अच्छे से सिलवटों को हटाते हुए बिल्कुल भी सिकुड़न ना आए, ध्यान से आप जो है स्टिच कीजिए। तो ये देखिए इस तरह से हमें बराबर से कर लेना है। तो दोस्तों पैच वर्क है, इस तरह से आप जो है आसानी से कर सकते हैं। तो जैसे आप चाहें तो इसको ना हटाइए, डायरेक्ट भी कटिंग कर सकते हैं, पर मैंने इसको इसलिए हटाया ताकि ये जो है मेरा बिल्कुल ये सेंटर में था पैच ये, इसलिए मुझे साइड में करके और कपड़े को फिर कटिंग करनी थी, क्योंकि सेंटर में कट कर दी तो फिर इसे स्लीव्स को निकालने में थोड़ी सी दिक्कत आती है, फिर उसमें जोड़ ज़्यादा पड़ जाता है। तो इस तरह से दोस्तों हम जो है पैच को निकाल करके इसको फ्रंट की कटिंग करने के बाद में और ऐसे हम अटैच कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने पूरी सिलाई लगा ली है पक्की और अब ये हमारा जो है इसमें अटैच हो गया, जैसे कि हमारा आया हुआ था सूट में रेड में इस तरह से। और अब हमें दोस्तों नेक को रेडी करना है। तो अब इसके लिए दोस्तों हमें लेना है पेस्टिंग बकरम। आप चाहें तो नॉर्मल बकरम भी ले सकते हैं, पर पेस्टिंग बकरम में दोस्तों ऐसे हमें दिखता है। तो इस तरह से हमें लेना है। इसकी लेंथ कम से कम मैंने जो है दोस्तों नाइन इंच रखी है इस तरह से देखिए। और अब हमें क्या करना है, यहाँ पे जैसे आपको दिख रहा है ना जो हमारा डिज़ाइन था उसके हम दो सूत अंदर की तरफ ले रहे हैं। दो सूत मतलब आप एक पैर जितना अंदर लीजिएगा। बकरम पे ऐसे निशान हमें लगा लेना है ताकि जब हम स्टिच करेंगे तो सेम हमारा यहीं पर stitching आएगी। तो ऐसे हमें देखिए लगा लेना है इस तरह से। और किनारे किनारे दोस्तों हमें एक इंच की मार्किंग लेनी है या पॉइंट सेवन फाइव की, आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से ले सकते हैं। तो देखिए मैं आपको एक बार इंची टेप से दिखा देती हूँ। तो देखिए पॉइंट सेवन फाइव की हमें ऐसे ऐसे निशान लगा लेना है। फिर हम इसको बाहर की तरफ ऐसे शेप दे देंगे राउंड। तो अंदर का शेप तो हमने लगा लिया उसके ऊपर रख करके पैटर्न के, और अब हमें इसमें ऐसे लगा लेना है। तो इसको दोस्तों बस अब हम लोग ऐसे राउंड शेप दे देंगे। और कटिंग करने के बाद दोस्तों हम इसको दूसरे ही फैब्रिक लेंगे जो आपके पास बचा हुआ हो अलग से, तो उस पर आपको इससे एक इंच बड़ा आपको कट करना है फैब्रिक को, और फिर हमें उस पर पेस्ट करना है बराबर से रख के। तो ये देखिए इसको हमें कटिंग कर लेनी है, जो हमने निशान लगाया उसी पे। बस शेप का ध्यान रखिएगा, अच्छे से शेप के ही जैसा कटना चाहिए। और इसको देखिए आप चाहें तो ऐसे फोल्ड कर लीजिए इस तरह से, और फिर आप कट कर लीजिए, या तो फिर आप डायरेक्टली भी कट कर सकते हैं क्योंकि हमने निशान लगा ही लिया है। दोस्तों मैंने देखिए फोल्ड कर लिया है और अब मैं इसी पर कट कर लूँगी। तो ये मेरा बिल्कुल सेम आया है, कोई अंतर नहीं है दोस्तों इस तरह से करने में। तो ये देख सकते हैं जैसे हमने मार्किंग की थी सेम उसी पे आ गया। ये देखिए मैंने अलग से कपड़ा ले लिया है जो मेरा बचा हुआ था, और इस पर हमें ऐसे रखते हुए हमें इसकी देखिए चौड़ाई देख लेनी है। जितना बकरम है, बकरम से कम से कम एक इंच ज़्यादा होना चाहिए, ताकि फिर हम जब इसको स्टिच करके अच्छे से चिपका सकें या stitching कर सकें उसके बाद में। इस तरह से देखिए इससे हम एक इंच नीचे बड़ा ले रहे हैं।
अब हमें क्या करना है, इसको दोस्तों इस पर पेस्ट कर लेना है। तो चिपका लेंगे हम लोग प्रेस से, या आप चाहें तो stitching भी कर सकते हैं किनारे किनारे। तो मैं इसको जो है प्रेस से ऐसे पेस्ट कर लूँगी, बीच वाला पार्ट हटा दूँगी ताकि ये चिपके ना उस पर। तो बस बीच वाला पार्ट इसलिए रखा है दोस्तों ताकि ऊपर का जो गला है वो बिल्कुल भी भागे ना, बराबर से आए इस तरह से। तो इस तरह से हमें ऐसे रख लेना है। और देखिए एक साइड हमने इसको जो है नेक को अटैच कर लिया है। अभी दूसरे साइड में ऐसे घुमा के और बीच वाला ऐसे देखिए बराबर से रखना है ताकि जो है आगे पीछे ना हो इस तरह से ऊपर साइड पे। और हमें फिर इसको ऐसे पेस्ट करना है। और कपड़े में भी दोस्तों ध्यान रखिएगा कि सिलवट ना हो। अब हमें दोस्तों बराबर से ऐसे ही इस पर चिपका लेना है। तो हल्का सा ही दोस्तों देखिए प्रेस करने पर ये आराम से हो जाता है। इस तरह से दोस्तों मैंने इसको चिपका लिया है। आप चाहें तो दोनों साइड पे सिलाई भी लगा सकते हैं पिन अप करके। तो अब दोस्तों हमें क्या करना है, बकरम से दूर हमें आधे इंच पर कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पे देखिए ऐसे बराबर से राउंड शेप देते हुए हमें कट कर लेना है कुछ इस तरह से। अब हमें दोस्तों छोटे-छोटे कट्स लगाने हैं ताकि जो हम इसे फोल्ड करेंगे तो ये अच्छे से मुड़ जाए। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये हो गया। अब हमें दोस्तों किनारे किनारे देखिए इसको बकरम के ऊपर चढ़ाते हुए ऐसे सिलाई लगा लेनी है, एक पैर जितना मार्जिन लेते हुए। तो पूरे में हमें ऐसे ही स्टिच कर लेना है। तो आपका दोस्तों अगर प्लेन बकरम है तो उस पर भी आपको सेम तरीके से करना है। बस अगर हम इसमें चिपकाएंगे नहीं उसमें तो हमें क्या करना है, दोनों साइड पे सिलाई लगा लेनी है, बस इतना हमें करना होता है। बाकी दोस्तों अगर पेस्टिंग बकरम है तो आप ऐसे कर दीजिएगा। इस तरह से दोस्तों देखिए सिलाई लगा ली है मैंने चारों ओर। अब हमें दोस्तों अपना मेन फैब्रिक लेना है और ऊपर से दोस्तों जितना एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे हम हटा देंगे और इसका एक सेंटर में कट लगा लेंगे। और मेन फैब्रिक पर दोस्तों ऐसे देखिए सेंटर को हमें सेंटर से मिलाते हुए रखना है और नीचे भी हम अच्छे से देख लेंगे कि हमारा बराबर से आ रहा है कि नहीं। और फिर हमें इस पर पिन अप कर लेना है। पिंस लगाने के बाद में दोस्तों हम इसमें किनारे किनारे सिलाई लगाएंगे। तो हम बकरम के बिल्कुल किनारे से लगाएंगे, या आप बकरम के ऊपर भी चढ़ा के लगा सकते हैं क्योंकि पेस्टिंग बकरम है ये। तो बिल्कुल किनारे किनारे ही दोस्तों सिलाई लगा रही हूँ मैं इस तरह से। तो ये देखिए यहाँ पे हमें पक्की सिलाई लगानी है और जहाँ पे दोस्तों घुमाव आए तो हमें फैब्रिक को पूरा ऐसे घुमाना है ताकि अच्छे से शेप आ सके। तो कुछ इस तरह से हमें दोस्तों अपने नेक को इस तरह से रेडी कर लेना है। तो दोस्तों ये बहुत ही आसान तरीका है, अगर आपका इस तरह से डिज़ाइनर नेक आता है बनाने का, आप आसानी से इस तरह से बकरम से बना सकते हैं। तो अब दोस्तों हमें क्या करना है, इसमें बीच में जहाँ हमने सिलाई लगाई है उससे एक पैर जितना मार्जिन छोड़ते हुए हमें कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से देखिए बराबर से हमें शेप देते हुए कटिंग करनी है और फिर छोटे-छोटे से हमें इसमें कट्स लगा लेने हैं।
तो कट्स लगाने के बाद में दोस्तों अब हमें इसको देखिए इस तरफ से ऐसे पलट लेना है। तो पलट के आराम से देखिए बिल्कुल अच्छे से आसानी से पलट जाएगा। और अब हमें इसमें किनारे किनारे केवल फिनिशिंग की सिलाई लगानी है। तो बस एक सूत बिल्कुल ऊपर चढ़ाते हुए हमें किनारे किनारे सिलाई लगा लेनी है। तो दोस्तों आई होप कि आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों इस तरह से हमारा ये पूरा नेक बन करके रेडी हो जाता है। तो दोस्तों ये देखिए कितने ही फिनिश के साथ में हमारा ये नेक रेडी हो गया है। तो चलिए दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आई हो तो। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए राधे राधे।